हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios channel पे, which is a part of Unacademy. और सुबह पाँच बजे का जो टाइम स्लॉट है वो रहता है आपका रिवीजन का पार्ट, बट सुबह सात बजे जो आपका मेन करंट अफेयर का सेशन रहता है। तो सबसे पहले तो wish you all a very happy Janmashtami. अब यहाँ पे शुरुआत करेंगे हम लोग क्वेश्चंस की, लेकिन उससे पहले जरा एक चीज़ ध्यान रखिएगा। अनअकैडमी के जो आपके स्पेशल क्लासेस चल रहे हैं, सबसे पहला एनसीईआरटी क्लास, इसका टाइम क्या है, छः बज के दस मिनट शाम को ये सेशन रहता है। यूपीएससी कैटेगरी में आपको ये क्लास मिलेगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा कैटेगरी सेलेक्ट करने में, क्योंकि कई बार क्लासेस नहीं मिल पाते हैं। दूसरा देखो, ये जो प्रीवियस ईयर चल रहा है आपके लिए, इसका टाइम होता है दोपहर में दो बजे और ये आपको एसएससी कैटेगरी में मिलेगा। दोनों कैटेगरीज थोड़ा सा ध्यान रख के आप लोग इन क्लासेस को अटेंड कर सकते हो। These are the free classes. अच्छा, अब देखो यहाँ पे शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की, लेकिन सबसे पहले एक बार से लिंक को कॉपी करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। देखिए पहला सवाल, according to the muscles reason, आपसे पूछा जा रहा है cost of living develop, developer which is the most expensive city in India for migrants. जो माइग्रेंट्स होते हैं, जो बाहर के देशों से भारत के अंदर आते हैं, उनके लिए सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव सिटी कौन सी है? तो आंसर will be Mumbai. यार ये तो वैसे भी सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो बेंगलुरु को माना जाता है कि सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एशिया के अंदर जो भी रिसेंटली ये पूरा का पूरा सर्वे हुआ, इसमें इंडिया की कौन सी सिटी है which is the most expensive, that is Mumbai. अच्छा, मुंबई के अंदर एक चीज़ और हुई थी, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो ट्रैफिक सिग्नल्स वगैरह हैं उसमें जो मार्क यूज होता था उस मार्क की जगह पे अब फीमेल के आइकन्स का इस्तेमाल किया जाएगा ताकि जेंडर इक्वालिटी प्रोवाइड करी जा सके। अगला सवाल, who has become the most recent women to reach the deepest point of the Pacific Ocean? Pacific Ocean के जो निम्न बिंदु है वहां तक पहुंचने वाली सबसे पहली महिला कौन बनी है? क्योंकि देखो ऑब्वियस सी बात है, यही थी जो स्पेस की भी बात करें तो भी यही नाम आएगा, अगर हम डीपेस्ट पॉइंट की बात करें तो भी यही नाम आएगा, जिसको हम चैलेंजर्स डीप के नाम से जानते हैं और मेरियाना ट्रेंच के नाम से भी जानते हैं। अगर देखा जाए तो ये वाटर के या फिर हम कह सकते हैं सरफेस लेवल के इलेवन, ध्यान रखना इलेवन पॉइंट समथिंग का कुछ है यहाँ पे डीपेस्ट आपको रेंज मिलती है, इलेवन पॉइंट नाइन है शायद, बट अप्रॉक्स आपको याद रखना है कि इलेवन है, मतलब वो वैसा वाला ना हो कि कुछ भी नहीं मालूम है, है ना। पैसिफिक ओशन की अगर बात करोगे तो ये यहाँ पर आपको मिलेगा ring of fire. Ring of fire क्या है? ये ऐसी जगह है जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा वोल्केनो और अर्थक्वेक्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कहाँ से बिलोंग करती हैं, यूएसए से बिलोंग करती हैं। चैलेंजर्स डीप मैंने आपको बता ही दिया, मेरियाना ट्रेंच के बारे में बता दिया। मेरियाना ट्रेंच कहाँ लोकेटेड है ये भी पूछ सकते हैं, तो this will also be Pacific Ocean. अगला सवाल यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो फीफा की रैंकिंग आई है उसमें कौन सी ऐसी कंट्री है जो नंबर वन पे रही, that is Belgium. देखिए इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी? ब्रुसेल्स हो गई, है ना। अब ब्रुसेल्स है तो भैया यहाँ पे दो हेडक्वार्टर मिलेंगे, जल्दी से इनके नाम भी देख लेते हैं, नाटो एंड यूरोपियन यूनियन। इसके साथ में ये ध्यान रखना, इंडिया की जो रैंकिंग है दैट इज 108, और फीफा के अंदर अगर देखा जाए तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि फीफा के पार्ट पे जो अभी 2022 में होना है इसका आयोजन दोहा के अंदर किया जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ पे देख लेते हैं, पॉइंट्स वगैरह याद रखने की जरूरत नहीं है, एग्जाम में पॉइंट्स नहीं पूछे जाते, बट नंबर वन कौन सा हो जाएगा? Belgium, number two is France, number three is Brazil, और इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 108 है। नेक्स्ट देखो यहाँ पर जी ट्वेंटी, यार देखो ये वैसा वाला सवाल है कि जिसके बारे में हमें बात नहीं करनी। बाय जी ट्वेंटी की जितनी भी समिट्स होंगी सबका जो हेड रहेगा वो सऊदी अरेबिया ही रहेगा 2020 के लिए। लेकिन 2021 में जी ट्वेंटी के जितने भी सम्मेलन होंगे इनमें जो हेड रहेगा वो कौन रहेगा? इटली रहेगा। और 2022 के जितने भी जी ट्वेंटी के सम्मेलन रहेंगे उसका हेड कौन रहेगा? इंडिया रहेगा। बस इतना आपको याद रखना है, फिर चाहे मीटिंग यहाँ पर किसी भी की भी क्यों ना हो। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट मिनिस्ट्रियल यहाँ पर इंडिया की तरफ से कौन थे, तो आंसर will be Piyush Goyal. अब पीयूष गोयल जी के बात करें तो इनके पास आपको रेलवे मिनिस्ट्री देखने को मिलती है और अभी 10 तारीख से लेके 15 तारीख तक क्लीननेस वीक के रूप में सेलिब्रेट कर रहा है यहाँ पे रेलवे मिनिस्ट्री, तो ये भी कहीं ना कहीं आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। अच्छा अगला देखो, What was the India's position in recently Environment Performance Index? इस इंडेक्स के अंदर इंडिया की रैंकिंग क्या रही, तो इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 168 नंबर पे रहा। अब इस इंडेक्स को अगर देखा जाए तो इसको यहाँ पे जारी कौन करता है, तो आप देख सकते हैं येल यूनिवर्सिटी के द्वारा इसको जारी किया जाता है और ओवरऑल 180 कंट्रीज में इसको कैलकुलेट करते हैं, जिसमें इंडिया की रैंकिंग अगर लास्ट ईयर देखी जाए तो 177 थी और ये इस बार का ट्वेल्थ वाला एडिशन था, ठीक है, ये ध्यान रखना। नंबर वन इज, ये भी हम ही बता देते हैं। अच्छा गाइज एक बार इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो, ये आपकी जिम्मेदारी होती है, है ना। और हाँ, जो पेड बैच है उसके बारे में भी अभी हम आपको सेशन के लास्ट में बता देंगे, क्योंकि अब बचे हैं सिर्फ नौ दिन उस बैच को शुरू होने में। अच्छा, Who has recently launched India's first gas trading exchange? ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो आंसर हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान। अरे सिंपल सी बात है भाई, ऑयल एंड पेट्रोलियम मिनिस्ट्री किसके पास है? धर्मेंद्र प्रधान जी के पास है, तो आंसर क्या हो जाएगा? धर्मेंद्र प्रधान। और अभी हाल ही में इनको कोविड भी हो गया। ओके, यहाँ आप देख सकते हो इंडियन गैस एक्सचेंज, जिसको यहाँ पे शॉर्ट में इस नाम से लिखा जाता है। अब ये क्या करेगा, ऑनलाइन डिलीवरीज यहाँ पे प्रोवाइड करी जाएंगी और इसको अभी लास्ट मंथ जो है वहाँ पे इसकी शुरुआत करी गई थी। You can skip this. देखो अगला क्या है, रिसेंटली कौन सी ऐसी रिवर है जिसको अभी देखा गया है कि वहाँ पर 500 साल पुराना जो मंदिर है वो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सबमर्ज हुआ था वंस अपॉन अ टाइम, अब ये दोबारा से उसके जो अवशेष हैं, उसके जो एविडेंसेस हैं वो देखे जा रहे हैं। Answer will be Mahanadi. Orissa में आपको एक जगह देखने को मिल रही है जहां पर ये चीज़ हुई है, तो दैट रिवर इज महानदी, इसी के पास में, इसी के किनारे वो जगह लोकेटेड है, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेंचुरी की वो बिल्डिंग है जो यहाँ पर पूरी तरीके से सबमर्ज हो गई थी, अब दोबारा से उसके जो अवशेष है वो देखने को मिल रहे हैं। अगला सवाल, आपसे पूछा जा रहा है टोक्यो ओलंपिक्स की नई डेट क्या रखी गई है, तो भाई 2021 है, सिंपल है। अच्छा आईपीएल पूछ लिया तो ये तो तुम सभी बता दोगे, ये तो वैसा वाला है कि खुद ही बता देना। अच्छा ये बता देना आईपीएल को स्पॉन्सर तुम लोग के हिसाब से कौन करेगा, देखिए क्या बोलते हो, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखना। अच्छा टोक्यो ओलंपिक्स 2021 शिफ्ट हो गया है, इसके बाद अगला होगा पेरिस में, नेक्स्ट होगा आपका लॉस एंजलिस के अंदर। नेक्स्ट क्या है, which two nations are involve in the Kuril island dispute, तो आंसर यहाँ पे क्या बनेगा, रशिया और जापान रहेगा। प्लीज इसको चाइना और जापान मार्क करके मत चले आएगा। कुरिल आइलैंड की अगर लोकेशन देखी जाएगी तो ये पैसिफिक ओशन में ही इसकी भी लोकेशन आती है, ठीक है। अगला, who has launched stay home India with books initiative, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आंसर हो जाएगा एचआरडी मिनिस्ट्री, लेकिन इसकी जगह पर क्या मार्क करके आओगे, एजुकेशन मिनिस्ट्री। किसके पास है? रमेश पोखरियाल जी के पास आपको ये मंत्रालय देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एनबीटी जो है इसके द्वारा यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है। This is the name. Comment section में मुझे बताना है एनबीटी के चेयरपर्सन का नाम क्या है। बहुत ही हलवा सवाल पूछा है, पढ़ाया हुआ सवाल है, आंसर करके बताना। अगला सवाल, which states glacier are melting faster, आपको बताना है हिमालय का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जहाँ पे जो ग्लेशियर्स हैं वो बहुत ही तेजी से मेल्ट कर रहे हैं। मेल्ट करने का रीजन क्या है? टेम्परेचर राइज, सिंपल सी बात है। आंसर बनेगा सिक्किम। सिक्किम का जो एरिया है वहां पर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले तो चोलामू लेक वहां पर लोकेटेड है, है ना। तो चोलामू लेक जो है वो इंडिया का हाईएस्ट लेक है, हाईएस्ट मतलब हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड पे वो लेक है, ठीक है। चलो तो ये तो बात हुई इसके बारे में। अगला देखो, भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर मनरेगा के अंदर सबसे ज्यादा जो एम्प्लॉयमेंट है वो क्रिएट किया गया, दैट इज यूपी. इससे पहले छत्तीसगढ़ हुआ करता था, लेकिन अभी रिसेंटली का जो डेटा है उसके हिसाब से यूपी जो है वो नंबर वन पर आ गया है। नेक्स्ट है, which country is ranked first in the world competitive index, इसके अंदर नंबर वन पे कौन सी कंट्री आ गई है, दैट इज सिंगापुर. मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर करके बताना इंडिया की रैंकिंग क्या है, मैं नहीं बता रही इंडिया की रैंकिंग क्या है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगला, राजा पर्व फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? सिंपली उड़ीसा। अच्छा एक चीज़ और पूछ सकते हैं आपसे, जगन्नाथ रथ यात्रा अगर पूछा जाए कि इसको कौन सी डायनेस्टी के द्वारा बनवाया गया था, तो गंगा डायनेस्टी के द्वारा इसको बनवाया गया था। और ये जो जगन्नाथपुरी रथ यात्रा है ये टोटल आपके दस दिनों की यात्रा होती है, कहाँ पर? पुरी नाम की जगह के अंदर, ठीक है। चलो अच्छा अगला देखते हैं, who has recently became the brand ambassador, या ये तो अभी दो दिन पहले ही पढ़ाया था। बिहार के अंदर जो खादी मॉल है उसके एम्बेसडर के रूप में किसका अपॉइंटमेंट किया गया है? पंकज त्रिपाठी जी का अपॉइंटमेंट किया गया है। एक चीज और याद रखिएगा, गंगा नदी के ऊपर गांधी ब्रिज को भी डेवलप किया गया है, ठीक है। तो ये तो थे सवाल जो हम लोगों ने डिस्कस किए। अब सुबह सात से आठ हर दिन मिलना ही होता है, तो अभी आपसे मुलाकात होगी सात से आठ लाइव सेशन में। इसके अलावा भाई देखो, this is a batch, this is the batch.
एसएससी के लिए तैयारी कर रहे हो, डीआरडीओ के लिए, रेलवे के लिए, एनडीए है आपका, सीडीएस है, या फिर आप स्टेट लेवल के लिए अगर बेसिक से पढ़ना चाहते हो, बेसिक टू एडवांस पढ़ना चाहते हो, तो दिस इज़ द बैच जो पूरे साल भर का बैच है। अमाउंट क्या है? 5400 है। पहला सब्जेक्ट इसमें हम पॉलिटी पढ़ाएंगे, देन ज्योग्राफी, मतलब जीएस के पांचों सब्जेक्ट हम पढ़ाएंगे। लेकिन इसके साथ में मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग, ये जो क्लासेस होंगे ये भी आप अपने किसी भी फेवरेट एजुकेटर का देख सकते हो। और इसको ज्वाइन करने के लिए कोड क्या है आपसे कितने बजे, कितने बजे? 7 बजे। टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, bye bye and take care.